यदि आप किसी को मनाना चाहते हैं, vashikaran करना चाहते हैं, तो आपको ये उपाय करना है। नमस्कार मित्रों, स्वागत है SiddhTotke चैनल पर आप सबका एक बार फिर से। उपाय लहसुन से संबंधित है। लहसुन के अलावा आपको और भी चीज़ों की आवश्यकता है। एक पुराना ही प्रयोग है, उसी में थोड़ा सा परिवर्तन करके हम इसके vashikaran prabhav को कई गुना बढ़ा सकते हैं और ये प्रभाव थोड़ा सा तामसिक हो जाएगा और इसमें सेक्सुअल एक्टिविटी भी थोड़ी ज़्यादा बढ़ जाएगी, यानी काम भावना जागृत होती है। तो कैसे इसको करना है वो सब कुछ इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। उससे पहले कृपया SiddhTotke चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें, जिससे कि आने वाले वीडियोज़ की जानकारी आपको मिलती रहे। और इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें अपने उन मित्रों को जिनको आवश्यकता है, जिनका pati patni के बीच में संबंध सही ना चल रहा हो, तो उनके बीच में चीज़ें ठीक होने लग जाएंगी इस प्रयोग के बाद। तो आइए चलते हैं प्रयोग की तरफ। इस प्रयोग को करने के लिए पति या पत्नी अपनी पति या पत्नी के लिए करेंगे। कैसे करेंगे? एक गुलाबी कागज़ लें या भोजपत्र लें। भोजपत्र लेंगे तब भी लाल स्याही से लिखना है, और अगर गुलाबी कागज़ लेते हैं तब भी उनको लाल स्याही से ही लिखना है। तो लाल स्याही का मतलब कोई भी पेन ले लीजिए जो रेड कलर में चलती हो। तो हमको क्या लिखना है वहाँ पे? सबसे पहले साथी का नाम लिखना है उस भोजपत्र पे या उस कागज़ पे। फिर उसके नीचे प्लस का निशान लगा देना चाहिए, जो कि जमा का निशान है यानी जोड़ का निशान है, ठीक है। तो गठबंधन का भी निशान है, तो जोड़ का निशान लगा दें। लेकिन निशान लगाते समय ये ध्यान रखें कि इसको तिरछा ना करें, क्योंकि कई बार लोग गुणा का निशान लगा देते हैं, वो ठीक नहीं है, वो गलत हो जाएगा और उसकी वजह से रिजल्ट भी चौपट। तो बचाना है, सब कुछ ठीक करना है, तो धन का निशान आपको लगाना है, फिर अपना नाम लिख देना है। इसके बाद वही पुरानी बात कि आप उस पर शहद लगा लें, यदि शहद उपलब्ध है, नहीं है तो आप गुड़ लगा लीजिए थोड़ा सा, ठीक है। इस फिर इसको मोड़ लीजिए। मोड़ करके एक शहद की शीशी में इसको डालना है जिसमें शहद हो, तो शहद में इसको डाल दीजिए और इसके साथ ही इसके अंदर एक लहसुन की कली डाल दीजिए। और ज़्यादा चाहते हैं प्रयोग को मजबूत करना तो थोड़ा सा इसमें प्याज का रस भी मिला दीजिए। अगर सफ़ेद प्याज का रस हुआ तो और भी ज़्यादा कारगर है वो। इसके बाद इसको छुपा के ऐसी जगह पर रखें जहां आपका साथी ज़्यादा उठता बैठता हो या ज़्यादा समय तक रहता हो। तो आप इसे किचन में भी रख सकते हैं, इसलिए कि किचन से निकल करके ही सारी चीज़ें सब तक पहुंचती हैं, तो जो पहुंचती है वो लंबे समय तक अंदर रहती है। तो या तो इसलिए करें, पत्नी के लिए कर रहे हैं तो आप बेडरूम में भी कर सकते हैं और किचन में भी कर सकते हैं। पति के लिए कर रहे हैं तो फिर आपको किचन में कर लेना चाहिए या फिर आप अपने बेडरूम में करें, या बेडरूम से ज़्यादा समय अगर कहीं और बिताते हों, घर में जहाँ ज़्यादा उठते बैठते हों, ऐसी जगह पर भी कर सकते हैं। कोई ऐसी जगह जहाँ पर बैठने के बाद ज़्यादा ही दिमाग उनका ख़राब चले कि आपसे बातचीत ना करें या कुछ और ही चलता रहे सिस्टम, तो इन चीज़ों को भी रोकने के लिए उसी जगह पर रखिए जहाँ पर वो ज़्यादा उठ बैठ रहे हैं या जहाँ उठने बैठने के बाद दिमाग उनका बदल रहा हो। ऐसा हो सकता है कि वो लैपटॉप में बैठ कर के, कंप्यूटर पे बैठ कर के या मोबाइल को लेकर के कुछ ऐसी बातें करते हों जिससे कि दिमाग पर उनके फ़र्क पड़ता हो। तो जिन जगहों पर बैठते उठते हैं वहाँ आप इसको रख दीजिए, लेकिन छुपा के रखिएगा। फिर आप देखेंगे कि कामेच्छा इतनी ज़्यादा होगी कि वो बिना अपनी पत्नी के नहीं रह पाएंगे या पत्नी बिना अपने पति के नहीं रह पाएगी। फिर दोनों पास आएंगे और इसके बाद में ये जो समस्याएं होती हैं कि प्यार नहीं करते हैं या मानते नहीं हैं, ये सारी चीज़ें भी कम होती जाएंगी, घटती जाएंगी। क्योंकि इसमें ये इच्छा प्रबलता से रहेगी और ये बराबर बनी रहेगी, ऐसा नहीं है कि ये ख़त्म हो जाएगी, तो बनी रहेगी। इस वजह से दोनों में जो आकर्षण है वो भी लगातार बना रहेगा। तो बस इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करूंगा आपको जानकारी पसंद आई होगी। इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, खुश रहिए।